हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering। आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो का मुद्दा देख लीजिए आपके सामने है TF-IDF। इससे पहले भैया हमने बैग ऑफ वर्ड्स को निपटा दिया है, एनएलपी इस सब्जेक्ट की चर्चा चल रही है भैया, और उसमें अगला टॉपिक निकल के आता है TF-IDF। तो भैया देखो इसी तरीके से हमारे सामने टेक्स्ट प्रस्तुत होगा, लेकिन हमें भैया आंकड़ों में दिलचस्पी है, तो हमने बैग ऑफ वर्ड्स के जरिए वो वेक्टर किस तरीके से हमें प्राप्त हो सकते हैं, वो जो काउंट है, वो जो फ्रीक्वेंसी है, उसके साथ हम वहां पे खेलते हैं। लेकिन यहां पे खेल निराला, यहां पे खेल अलग है, और उसको एक सॉल्ड न्यूमेरिकल के साथ मैं आपको पेश करना चाहूंगा, समझाना चाहूंगा कि आखिर TF-IDF क्या कहना चाहता है। ये कहना चाहता है भैया term frequency inverse document frequency, ये दो अलग-अलग चीजें हैं, जब इनको जोड़ दिया जाता है तो जाके आपका TF-IDF term तैयार होता है। चलो ये दो जो टर्म्स आपको दिखाई दे रही है, सबसे पहले क्या निकल के आती है, टर्म फ्रीक्वेंसी। जैसा नाम वैसे ही काम। यहां पे अपन क्या काम करने वाले हैं, ये फॉर्मूला है जी, frequency divided by total number of terms in a particular document. मतलब एक पर्टिकुलर टर्म की फ्रीक्वेंसी या जो अकरेंस है या जो अपीयरेंस है एक पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट में कितनी बार आया है, divided by the total number of terms in that particular और total number of words in that particular document. और इनवर्स डॉक्यूमेंट फ्रीक्वेंसी क्या कहता है, वो कुछ अलग कहानी कहता है। वो कहता है भैया log of TD divide by FD। TD मतलब क्या, what do you mean by that, total number of documents, मतलब आपके पास कॉर्पस में कितने डॉक्यूमेंट्स उपस्थित हैं, that is the total number of documents divided by FD, मतलब आपका वो जो एक पर्टिकुलर टर्म है वो कितने डॉक्यूमेंट्स में आकर हुआ, that's what the FD is denoting. आप बात समझ पा रहे हैं? अगर नहीं समझ पा रहे तो टेंशन मत लो, एग्जाम्पल के साथ सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर होने वाली है। लेकिन हम ये जो दोनों का उत्तर आंसर जो हमें मिलता है, इसके बीच में जब हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो एक्चुअल में हमें आंकड़ा प्राप्त होता है पर्टिकुलर टेक्स्ट के लिए। This is what you should understand initially. ठीक है, शुरुआत करते हैं। लेट्स से मेरे पास तीन डॉक्यूमेंट है, D one, D two, D three. एक एग्जाम्पल है, पप्पू नाच नहीं सकता, गाना भी आया था, लेकिन यहां सिचुएशन ऐसी है कि भैया देखो यार, पप्पू लव्स डांसिंग, ये दूसरा डॉक्यूमेंट है, है कि नहीं? और घर वाले बोलते हैं भैया ये नाच गाना मत करियो यार, कुछ अच्छा सा जो जॉब है वो पकड़ लियो और करियो, है कि नहीं? अब ऑब्वियस ही बात है यार, देखो इसमें मैं थोड़ा सा आउट ऑफ द टॉपिक जाके बात करना चाहूंगा। एक इंपॉर्टेंट मुद्दा है यार, पेरेंट्स भी अपनी जगह सही है, क्योंकि उनको भैया सोसाइटी ने जो रास्ता दिखाया है उनके बच्चों के लिए कि यार ये सेफ रहेगा, स्टेबल रहेगा, अच्छा रहेगा, तो ये करिए, तो वो चाहते कि यार मेरे बच्चे का भी अच्छा हो, बराबर है कि नहीं? तो उस हिसाब से वो आपको गाइड करते हैं, आपको बताते हैं। लेकिन उस वजह से होता क्या है, पप्पू स्टॉप्स डांसिंग, ये तीसरा डॉक्यूमेंट है, तो उसने रोक दिया अपना डांस। उल्टा होना क्या चाहिए, करना क्या चाहिए, अपने जो पेरेंट्स हैं उनको अपना पर्सपेक्टिव दिखाओ। सोसाइटी ने अपना तो दिखा दिया, आप अपना पर्सपेक्टिव उन्हें दिखाओ कि नहीं ये मुझे अच्छा लगता है करना, ये, ये मुझे इससे प्यार है भैया, I love doing this particular thing. अब मैं इसमें कुछ ना कुछ छोटे से छोटे लेवल पे आपको प्रूफ करके दिखाता हूं अपने आप को। जैसे हम ब्लॉकचेन में कहते हैं ना प्रूफ ऑफ वर्क, तो मैं अपने वर्क का प्रूफ आपको देता हूं।
छोटे से छोटे इनिशियल लेवल पे मैं अपने आप को प्रमाणित प्रूफ करके दिखाता हूं कि मैं इस फील्ड में कुछ कर सकता हूं। उसके बाद शायद फिर ये स्टेटमेंट, ये डॉक्यूमेंट यहाँ पे लिखने की कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आपने अपनी जो इच्छा थी या फिर अपना जो पैशन था उसे छोड़ दिया। नहीं जी, आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं भैया जो कि अपने पैशन को फॉलो करके इतने बड़े हुए हैं कि मतलब यार नाम गिनाने की ज़रूरत भी नहीं, इतने सारे वो, और आप जानते भी हैं। मेरे साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ था। मेरे फैमिली में भैया टीचिंग बैकग्राउंड किसी का नहीं है, बट आई लव टीचिंग. तो मैंने क्या किया, इनिशियली छोटे से छोटे लेवल पे अपने आप को प्रूफ करके दिखाया एंड फिर पेरेंट्स का भी ट्रस्ट बढ़ा, और इस तरीके से भैया अब चीज़ें जो चल रही है बड़ी शानदार बढ़िया चल रही है भगवान की बप्पा की कृपा से। ऐसे ही मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको बताना चाहता था कि क्या जो है बच्चे जो कॉन्फ्लिक्ट में रहते हैं ना कि मुझे ये करना है और पापा मम्मी ये कह रहे हैं, पेरेंट्स ये कह रहे हैं, तो इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट होता है। कॉन्फ्लिक्ट होने का बात ही नहीं है, अपने आप को प्रूफ करके दिखा दो। अगर प्रूफ कर पाए तो भैया आगे जाओ, <laughs> उसी के साथ पैशन को बड़ा करो। सही बात है ना, सिंपल और जेन्युइन, लाइक यू नो एक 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 प्रैक्टिकल अप्रोच है आई थिंक इस प्रॉब्लम की तरफ। चलो फिर वो प्रॉब्लम तो सॉल्व कर दिया, अब इस प्रॉब्लम की तरफ बढ़ते हैं। तो ये भाई साहब जो है मेरे पास तीन डॉक्यूमेंट्स उपस्थित हैं यहाँ पे, ठीक है। चलो अभी एनएलपी का मूड बनाते हैं, एनएलपी, एनएलपी, TF-IDF का मूड बनाते हैं। अभी थोड़ा सा हम लोग अलग <laughs> जो दिशा में है वो चले गए थे, लेकिन इसकी दिशा अभी समझना जरूरी है हमें। क्या कहता है भैया, सबसे पहले तो टर्म फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करना है। टर्म फ्रीक्वेंसी सबसे पहले कैलकुलेट करने के लिए क्या चाहिए, एफ बाई टी। एफ मतलब क्या भैया, आपका फ्रीक्वेंसी क्या है एक पर्टिकुलर टर्म का, divided by what are the number of words in that particular document. जैसे कि सबसे पहले टर्म्स लिस्ट डाउन कर लेते हैं, कौन कौन सी यूनिक टर्म्स देखो, पप्पू, नाच नहीं सकता, लव्स, डांसिंग, स्टॉप। सही बात है। अब मैं क्या करता हूं, टर्म फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करता हूं फॉर द वन डॉक्यूमेंट, टू डॉक्यूमेंट, थ्री। आप बात समझ पा रहे हैं। तो जब मैं डॉक्यूमेंट वन के लिए टर्म फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट कर रहा हूं तो आंकड़ा क्या निकल के आ रहा है, वन बाय फोर। क्यों वन बाय फोर? वन मतलब फ्रीक्वेंसी, यानी कि अगर आप अपना डॉक्यूमेंट वन देखोगे तो उसमें जो पप्पू है वो एक ही बार आया, ये वर्ड एक ही बार आया, and divided by one two three four, total number of terms are four, तो that is what F by T is. तो यहाँ पे वन बाय फोर आ गया। आगे बढ़ते हैं, नाच, तो यहाँ पे भी ये एक ही बार आया, टोटल फोर, वन बाय फोर। यहाँ पे नहीं एक ही बार आया, टोटल फोर, वन बाय फोर। यहाँ पे सकता एक ही बार आया, टोटल फोर, वन बाय फोर। उसके बाद लफ्ज, यहाँ पे लफ्ज दिखाई दे रहा है पहले डॉक्यूमेंट में नहीं, तो वो zero by total number of terms four. उसके बाद डांसिंग, यहाँ दिखाई दे रहा है नहीं, zero divided by total number of terms four. उसके बाद स्टॉप्स, यहाँ पे स्टॉप्स दिखाई दे रहा है नहीं, तो इसलिए जीरो डिवाइडेड बाय फोर। तो ये भैया पहला आपका क्लियर हो गया। अगर पहला क्लियर हो गया तो वही लॉजिक से हमने सेकंड भी और थर्ड भी डिफाइन किया, डिजाइन किया। देख लो, चलो सेकंड भी आपको बता देता हूं। जैसे कि पप्पू, ऑब्वियसली बात है, पप्पू जो ये आपका रिस्पेक्टिव वर्ड है, ये सेकंड जो हम लोग टीएफ जनरेट कर रहे हैं ना, term frequency for the second document, उसमें पप्पू एक बार आया, तो डिवाइडेड बाय थ्री क्यों, वाई थ्री, वन टू थ्री, तीन यहाँ पे टर्म्स है, इसीलिए वहां पे थ्री आया। उसके बाद भैया नाच नहीं है, यहाँ पे नाच तो जीरो बाई थ्री। उसके बाद नहीं, यहाँ पे नहीं नहीं है, <laughs> यहाँ पे नहीं नहीं है तो जीरो बाई थ्री। उसके बाद सकता यहाँ पे भी नहीं है तो जीरो बाई थ्री। लेकिन हाँ, लव्स है तो लव्स के लिए यहाँ पे वन बाय थ्री है और डांसिंग के लिए यहाँ पे वन बाय थ्री है, लेकिन स्टॉप्स नहीं तो यहाँ पे zero by three. Same logic आप थ्री पे भी अप्लाई कर दीजिए, देख लीजिए वही जो चीज है आपको मिलने वाली, ठीक है। अब जिन लोगों को भैया आईडीएफ ये फॉर्मूले से समझ में नहीं आया तो चलो उसको इंप्लीमेंटेशन से समझते हैं कि आखिरकार ये कहना क्या चाहता है। देखो जी, टीडी मतलब क्या, टोटल नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स कितने, एक दो तीन। अपने इस एग्जाम्पल में कितने डॉक्यूमेंट्स है, तीन है, तो मैं क्या करूंगा, लॉग ऑफ यहां पे न्यूमरेटर में थ्री लिख लेता हूं, डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड बाय क्या भैया, एफ डी, यानी कि आपका एक पर्टिकुलर टर्म, हम लोग टर्म के हिसाब से बात करते हैं तो आपका जो ये पर्टिकुलर टर्म है पप्पू, बराबर है, ये आपका कितने डॉक्यूमेंट्स में अकर हुआ है, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, कितने डॉक्यूमेंट्स में अकर हुआ है। तो ये एफ जो है ये डिनोट कर रहा है कि भैया कितने डॉक्यूमेंट्स में आपका रिस्पेक्टिवली टर्म पप्पू जो है अकर हुआ है। तो यहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा, पप्पू तो डी वन में भी आया है, पप्पू डी टू में भी आया है, पप्पू डी थ्री में भी आया है, तो यहां पे भैया अपन जो है थ्री लिख देंगे। अब देखो यार, ये कोई ऑफिशियल, अ, क्या बोलते हैं नोटेशंस नहीं है, ये जस्ट मैंने एक simple shortcut for the formula ढूंढ के निकाला है। अगर आपको ये रास आ रहा होगा तो अच्छी बात है, समझ में आ रहा होगा तो अच्छी बात है, नहीं तो एक्चुअल मीनिंग तो मैंने आपको बता दिया कि ये क्या कहना चाहता है, ये समझिए, ठीक है। तो थ्री क्यों लिखा डिनोमिनेटर में आपको समझ में आ गया। एक चीज आपने नोटिस की, यहां पे जितने भी टर्म्स आप लोगे उनके लिए numerator of the IDF will be common, same होगा सबका। देख लो ना यहाँ पे आईडीएफ जो है सभी का, फॉर पप्पू नाच नहीं सकता, लव्स डांसिंग स्टॉप्स, सबके लिए न्यूमरेटर थ्री थ्री है। क्यों? Because total number of documents तो आपके तीन ही रहने वाले हैं ना, बदलेगा क्या, बदलेगा क्या, डिनोमिनेटर। जैसे कि फॉर एग्जांपल पप्पू के लिए तो डिनोमिनेटर थ्री है, लेकिन नाच अगर ये वर्ड देखोगे, ये टर्म देखोगे, तो ये जो नाच टर्म है ये सिर्फ आपकी एक ही डॉक्यूमेंट में आकर हुई है, दूसरे में दिख रही है क्या नहीं, तीसरे में दिख रही है क्या नहीं, एक ही में आकर हुई है। तो यहां पे आपका डिनोमिनेटर में वन आ गया अंडर द नाच। नहीं में भी एक ही, एक ही डॉक्यूमेंट में आकर हो रहा है, सत्ता भी एक ही डॉक्यूमेंट में आकर हो रहा है, लफ्ज भी एक ही डॉक्यूमेंट, यहां पे कहीं और लफ्ज दिख रहा है किसी और डॉक्यूमेंट में नहीं, एक ही डॉक्यूमेंट में लफ्ज दिख रहा है, तो एक ही डॉक्यूमेंट है तो एक ही यहां पे लिखेंगे। डांसिंग, डांसिंग एक दो, दो बार दिख रहा है, तो यहां पे डिनोमिनेटर में टू रहेगा, और स्टॉप जो है भैया वो एक ही डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट नंबर थ्री में दिख रहा है, तो वहां पे हम लोग वहां पे डिनोमिनेटर में वन रख देंगे, ठीक है। तो आईडीएफ भी तैयार हो गया भैया, उसके बाद टीएफ भी तैयार हो गया। तो करना क्या है, प्रोडक्ट ले लो भैया, TF-IDF हो गया आपका जनरेट। कैसे करेंगे, लेट से फॉर एग्जांपल मैं डॉक्यूमेंट वन के लिए करके दिखा रहा हूं, सेम प्रोसीजर आप टू और थ्री के लिए भी अप्लाई करना, सिर्फ हमें मल्टीप्लाई करना है। कैसे, विद रिस्पेक्ट टू डॉक्यूमेंट वन हमें उसका वेक्टर जनरेट करना है, तो उसके लिए जो टर्म्स हैं, ये जो हमने टर्म्स यहां मेंशन की थी वो आपको यहां पे लेना जरूरी है, ताकि आपको पता चल सके किसके लिए भैया कौन सा एक पर्टिकुलर आंकड़ा जो है वो जनरेट हुआ है कि नहीं। तो लेट से डी वन के लिए हम लेते हैं सबसे पहले तो पप्पू के विद रिस्पेक्ट टू में, तो हम क्या करेंगे, ये जो पहले डॉक्यूमेंट का जो टीएफ जनरेट हुआ है with respect to these terms, उसे हम सिंपली मल्टीप्लाई करेंगे with the IDF terms, that is one by four into log of three by three, one by four into log of three by one, one by four into log of three बोलते हैं, थ्री बाय वन मतलब three, one by four into log of three, zero by four into log of three, zero by four into log of three by two, zero into log of three by वन, बराबर है। आप बात समझ पा रहे हैं, यही चीज मैंने की ना, यहाँ पे देख लो। अब ये लॉग ऑफ थ्री बाई थ्री क्या होता है, जीरो होता है जी, तो इसलिए वन बाय फोर इंटू मैंने जीरो कर दिया, जो कि रिजल्टेंट जीरो निकल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे one by four into log of three, नाच के लिए one by four into log of three किया मैंने, थ्री बाय वन मतलब थ्री, तो ये आप यहाँ पे कंप्यूट कर लीजिएगा, ये आपका आंसर यहाँ निकल आ जाएगा। सिमिलर वे में ये भी आंसर है, सिमिलर वे में ये भी आंसर है, और यहाँ पे जीरो क्यों दिया है <laughs> क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो लव्स के लिए जो है zero by four that is zero, dancing के लिए zero by four that is zero, और zero by four that is zero. तो कुछ भी भैया कोई भी आईडीएफ की टर्म इसके साथ मल्टीप्लाई कर लो, वो तो जीरो ही आने वाला है। So why to waste the efforts and the calculations and the time. तो यहाँ पे भैया सीधा सीधा आपका जीरो आ जाता है। सेम यही फंडा आप डी टू के लिए और डी, डी थ्री के लिए भी भैया जो दो डॉक्यूमेंट्स बच गए उनके लिए भी कंप्यूट करिएगा और जरा कमेंट में आंसर बताइएगा कि आपको क्या प्राप्त हुआ है, क्या मिला है भैया, चीज है ना, कहां कहां पे जीरो और कहां कहां पे आंकड़े, और वो आंकड़े क्या है उनकी वैल्यू भी जरा कमेंट सेक्शन में बताइए ताकि सबको मदद हो सके, है कि नहीं। तो तब तक के लिए भैया अगर ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा, पसंद आ गया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। उससे भी ज्यादा जरूरी इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। थैंक्स अ लॉट दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।